नमस्कार मित्रों, अगली क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जो हमारे साथी सेकंड Grade और रीट के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो है हमारा। आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा नाट्य साहित्य के विषय में, यानी नाट्य साहित्य का उद्भव कैसे होता है, नाट्य या रूपक का अर्थ या परिभाषा क्या है, इनमें से किस तरह के प्रश्न परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी यहाँ पर दी जाएगी। तो उससे पहले आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना। दोस्तों आज की क्लास में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी हम देने वाले हैं। 2nd Grade या रीट के अंदर जो आपका नाट्य कवियों का एक टॉपिक चलता है, उसमें हम नाट्य कवि जितने भी हैं उनके परिचय के बारे में, इसके अलावा उनकी जितनी भी रचनाएं हैं उनके विषय में आपको मैं बहुत ही आसान तरीका से और बहुत रोचक तरीका से बताऊंगा। तो चलिए आज की क्लास शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ देखिए आज का हमारा टॉपिक है नाटक या रूपक के विषय में जानकारी। मित्रों आप जानते होंगे कि लौकिक साहित्य जो हमारा है, यानी कि लौकिक संस्कृत साहित्य, इसके दो भाग हैं। हालांकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, फिर भी मैं आपको एक बार यहां पर चर्चा कर लेता हूं। यानी कि हम बात कर रहे हैं जो लौकिक साहित्य है आपका, लौकिक संस्कृत साहित्य जो है उसके दो भाग हैं। एक तो है हमारा दृश्य काव्य और एक है श्रव्य काव्य। समझना, थोड़ा सा मैं भूमिका के रूप में बता रहा हूं ये। तो ऐसे करके मित्रों यहां पर एक तो दृश्य काव्य होता है और एक श्रव्य काव्य होता है। दृश्य काव्य से मतलब है द्रष्टुम योग्यम काव्यम, अर्थात दृश्य काव्य यानी दर्शनम सुखदम काव्यम, उसको हम कहेंगे दृश्य काव्यम। और आगे है श्रव्य काव्य, तो इसके लिए कह सकते हैं श्रोतम योग्यम काव्यम, ठीक है, जो सुनने के योग्य काव्य होता है उसे हम श्रव्य काव्य कहते हैं, या श्रवणम सुखदम काव्यम, क्या होगा, श्रव्य काव्यम। ऐसे आपको समझना है, ठीक है ना। आगे चलिए, अब आगे देखिए यहां पर हमारे जो दृश्य और श्रव्य काव्य हैं इनके भी अलग-अलग विभाजन हो जाते हैं, ठीक है ना। जैसे मान लो एक तो है हमारा दृश्य काव्य और एक हमने बताया था आपको श्रव्य काव्य, ठीक है ना। अब यहां पर दृश्य काव्य जो है, इस दृश्य काव्य के दो हिस्से हो जाते हैं, ठीक है ना, और इधर आपका श्रव्य काव्य जो है इसके तीन हिस्से हो जाते हैं। एक सामान्य जानकारी है जो आपके दिमाग में फिट रहनी चाहिए।
तो यहाँ देखेंगे सबसे पहले दृश्य काव्य। दृश्य काव्य में एक तो होता है फ्रेंड्स रूपक, एक तो होता है रूपक और एक होता है उपरूपक। एक तो रूपक होता है, एक उपरूपक होता है, ठीक है ना। रूपक हम बात करें तो रूपक के दस भेद होते हैं, उपरूपक की बात करें तो उपरूपक के अट्ठारह भेद होते हैं। समझ गए बात को? रूपक दस प्रकार का है, उपरूपक अट्ठारह प्रकार का है। मैं अभी नाम भी बता दूँगा आपको, बिल्कुल निश्चिंत रहें। इधर आप देखोगे श्रव्य काव्य की तरफ तो इसके तीन विभाग हैं। एक तो है आपका गद्य, एक है आपका पद्य और एक है आपका चंपू। ऐसे करके हमारा श्रव्य काव्य तीन जगह विभक्त होता है, यानी इसके तीन भाग हैं, गद्य काव्य, पद्य काव्य, चंपू काव्य। ये एक सामान्य सी जानकारी है जो आपको हम बता रहे हैं। अब यहां पर रूपक के दस भेद कौन से होते हैं इसको भी मैं बता देता हूं। नाम आप सुन लीजिए। नाम है नाटक, प्रकरण, भाण, प्रहसन, डिम, व्यायोग, समवकार, वीथी, अंक, ईहा मृग। तो ये मैंने दस आपको बता दिए हैं, मैं आगे भी बताऊंगा अभी, ठीक है ना। उसका श्लोक जो है वो भी बता दूंगा मैं आपको और उसके बारे में थोड़ी जानकारी भी दे दूंगा। इसके बाद में अट्ठारह उपरूपक जो हैं उनके भी नाम आपको मैं बता रहा हूं, जैसे कि नाम है नाटिका, त्रोटक, गोष्ठी, सट्टक, नाट्य नाट्य राशक, प्रस्थानक, उल्लास्य, काव्य, प्रेंखण, राशक, समलापक, श्रीगदित, शिल्पक, विलासिका, दुर्मल्लिका, दुर्मल्लिका, प्रकरणिका, हल्लीश और भाणिका। ऐसे करके ये 18 उपरूपक हो जाते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमने एक सामान्य सी जानकारी आपको दी है। अब हम आगे चलते हैं, इसमें जो आगे की जानकारी है कि इसका अर्थ क्या होता है, नाटक क्या होता है, रूपक का अर्थ क्या होता है, इनकी परिभाषा क्या होती है, रूपक कितने प्रकार के हैं, उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको हम देंगे जो एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट होगी, वो आपको सब कुछ यहाँ पर बताया जाएगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चलिए दोस्तों यहां पर हम देखेंगे नाटक या रूपक के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं नाटक या रूपक का अर्थ या परिभाषा, इनके बारे में हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहले देख कह रहे हैं कि साहित्य दर्पणकार विश्वनाथ, विश्वनाथ जी साहित्य दर्पणकार हैं, इन्होंने साहित्य दर्पण के अंदर बताया है। तो उसी के बारे में कह रहे हैं कि साहित्य दर्पणकार विश्वनाथ काव्य को दृश्य काव्य एवं श्रव्य काव्य भेद से दो प्रकार का मानते हैं।
साहित्य दर्पण के अंदर भी काव्य के दो विभाग किए गए हैं, एक तो दृश्य काव्य और एक श्रव्य काव्य। आगे कह रहे हैं अभिनय योग्य को दृश्य काव्य कहते हैं तथा रूप आरोप के कारण इसे रूपक भी कहा जाता है। समझना, यानी अभिनय योग्य को, जिसमें अभिनय के जो योग्य होता है वो दृश्य काव्य होता है आपका। ठीक है, हमने पहले ही बताया कि द्रष्टुम योग्यम काव्यम या दर्शनम सुखदम काव्यम दृश्य काव्यम। अब आगे कह रहे हैं कि रूप आरोप के कारण, इसमें रूप का आरोप किया जाता है। जैसे कोई पात्र है तो वो किसी व्यक्ति विशेष के रूप को आरोपित करता है। जैसे मान लो रामायण चल रही है तो उसमें राम का किसी ने रूप आरोपित कर लिया है। अब वो राम तो नहीं है लेकिन उस पर राम का रूप आरोपित कर दिया गया है। किसी को रावण बना दिया गया है, हालाँकि वो रावण तो नहीं है लेकिन उस पर रूप का आरोप किया गया है, इसलिए इसे हम रूपक काव्य भी कहते हैं। क्लियर? नाटक को रूपक भी कह सकते हैं ऐसा। आगे चलो, आगे है नाट्य क्या होता है, तो इसके बारे में लिखा है जब नट या अभिनय करता, ठीक है, नट आपने देखे होंगे, नटों के बहुत सारे खेल आपने देखे होंगे, या फिर कोई भी अभिनेता या अभिनयकर्ता चतुर्विध अभिनय द्वारा विविध पात्रों की अवस्थाओं का अनुकरण करता है, तब इसे नाट्य कहते हैं। क्या कहते हैं? नाट्य कहते हैं। अवस्था का अनुकरण करता है। जैसे हमने कहा कि भाई किसी की अवस्था है, जैसे राम है या रावण है या और कोई पात्र है, तो उसकी जो अवस्था है उसका क्या करता है? अनुकरण करता है वो। इसीलिए लिखा भी है दस रूपक के अंदर अवस्थानुकृति नाट्यम, अवस्थानुकृति नाट्यम। ठीक है, ऐसे अवस्था का अनुकरण करना जो होता है उसी को हम नाट्य कहते हैं। अब इसमें हमने कहा कि जब नाट नट या अभिनय करता चतुर्विध अभिनय के द्वारा, अब चार प्रकार का अभिनय होता है। ये प्रश्न आया हुआ है, ये प्रश्न पूछा गया है कि अभिनय के कितने प्रकार हैं, इसलिए इस बात को समझ लेना। ये प्रकार आपके इसमें लिखे हुए हैं। एक तो है आंगिक अभिनय, आंगिक अभिनय होता है एक तो हमारा, इसके अलावा एक होता है आपका वाचिक अभिनय, और एक होता है आपका सात्विक आहार्य, और एक होता है आपका आहार्य, सात्विक और आहार्य। ऐसे करके आपके अभिनय की बात करें तो अभिनय के चार प्रकार हो जाते हैं। अब चारों प्रकार आपको थोड़ी सी जानकारी मैं दे देता हूं कि भाई ये क्या होते हैं। जैसे सबसे पहले आंगिक है, तो आंगिक में क्या होता है फ्रेंड्स, अभिनेता द्वारा हाथ पैर आदि अंगों द्वारा जो चेष्टा प्रदर्शन की जाती है, जो आंगिक क्रियाएं की जाती हैं, ये सब आपके आंगिक अभिनय में आते हैं।
बात समझ रहे हैं? जैसे कोई एक्टर है, हाथ पैरों को चला रहा है, इधर उधर हाथों को करके बता रहा है, कुछ ऐसा नहीं वो होता है, और इस तरीका से जो आंगिक क्रियाएं कर रहा है वो सब आपका आंगिक अभिनय कहलाता है। इसके अलावा है अगला वाचिक अभिनय। वाचिक अभिनय में क्या होता है, जैसे कि आप इसमें कह सकते हैं छंदो विधान, काव्य के गुण दोष, अलंकार, भाषा विधान, ठीक है। इसके अलावा पाठ्य अंश जो भी होता है वो इसी अभिनय में आता है। कहने का मतलब जो बोला जाता है कुछ भी, वो सब आपका वाचिक अभिनय के अंतर्गत आता है। इसके बाद में है सात्विक अभिनय। सात्विक अभिनय में क्या होता है, इसमें भावों की अभिव्यक्ति आती है, यानी मुख्य रूप से जो भाव अभिव्यक्त किए जाते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। जैसे कि शोक का अभिनय, ठीक है, अश्रुपात का अभिनय, विलाप करना आदि, इस प्रकार के जो भावों को व्यक्त किया जाता है वो आपका सात्विक अभिनय के अंतर्गत आ जाता है। इसके बाद में आहार्य अभिनय। आहार्य अभिनय जो होता है, वेशभूषा की सजावट को हम आहार्य कहते हैं। जो वेशभूषा आदि धारण की जाती है, पात्र के हिसाब से हम कॉस्ट्यूम्स धारण करते हैं, अलग-अलग वस्त्र धारण करते हैं, वो सब आपके आहार्य अभिनय के अंतर्गत शामिल होता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पर अभिनय के चार प्रकार आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो नाट्य क्या होता है समझ गए आप, आपको संस्कृत में याद रखना है अवस्थानुकृतिर नाट्यम, ऐसे। चले आगे, चलिए अब आगे लिख रहे हैं यहाँ पर देखिए अगली लाइन में कि नाट्य या रूपक, रूप को रूपक कहा जाता है। अब देखो नाट्य तो आपको समझा दिया हमने, अब रूप क्या है उसको भी समझ लो। रूप का मतलब होता है कि जो हम नाटक आदि देखते हैं इसे आंखों से देखा जाता है, इसलिए इसे हम रूप भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये चक्षुर इंद्रिय का विषय होता है, समझ गए, इसलिए इसे रूप कहते हैं। इसलिए हमने दोनों शब्द लिखे, नाट्य या रूप को हम रूपक कहते हैं, ठीक। आगे चलो, आगे लिख रहे हैं कि रूपक रसाश्रय होते हैं। जो रूपक होते हैं वो रस पर आश्रित होते हैं, समझ गए, क्योंकि नाट्य संसार में रस के बिना कुछ भी प्रवृत्त नहीं होता, रस के बिना कुछ भी नहीं होता, ऐसा नाट्य शास्त्र में लिखा हुआ है। आपको यहां पर दिखा रहे हैं, देखिए ये लिखा हुआ है, न ही रसादृते कश्चिदप्यर्थः प्रवर्तते। अर्थात इसका मतलब हो गया कि रसाश्रय के बिना नाट्य संसार में कुछ भी नहीं होता, इसके बिना कुछ भी नहीं होता है, ऐसा मतलब है। तो यहां तक आप समझ चुके होंगे कि भाई नाट्य क्या होता है, अर्थ क्या है, परिभाषा इसकी क्या है, रूप क्या होता है, ये सारी जानकारी आपको मिल चुकी है। यहां पर आगे चलते हैं।
आगे यहाँ पर आपको समझना है कि रूपक, कथानक, नायक और रस के भेद से हम दस प्रकार के इसको कह सकते हैं। कहने का मतलब जो रूपक या नाटक है इसके दस भेद होते हैं, अभी हम भी हम बता चुके हैं। और उपरूपक के आपके अट्ठारह भेद होते हैं। तो रूपक के दस भेद हो गए और उपरूपक के अट्ठारह भेद हो गए। नाट्य साहित्य के भेद यदि पूछे जाते हैं तो रूपक के दस भेद हैं, उपरूपक के अट्ठारह भेद हैं। अभी हमने आपको नाम भी बताए थे, इससे पहले मैं आपको नाम बता चुका हूं दस के और अट्ठारह के नाम भी बता दिए हैं, ठीक है ना। ऐसे मित्रों यहाँ रूपक को बताने के लिए, रूपक के भेदों को व्यक्त बताने के लिए यहाँ पर एक श्लोक भी है दस रूपक के अंदर, उसको भी याद कर सकते हो। नाटकम सप्रकरणम बाणः प्रहसनम डिमः व्यायोग समवकारो वीथ्यंकिहा मृग इति। ऐसे तो यहाँ लिख दिया मैंने उस श्लोक का अर्थ क्या है। दस रूपक हैं, नाटक, प्रकरण, भाण, ठीक है। इसके अलावा भाण के बाद में आपको प्रहसन, डिम, व्यायोग, समवकार, बीथी, अंक, इहा, मृग, ठीक है ना। तो ऐसे करके हमारे हो जाते हैं टोटल दस। समवकार, बीथी, अंक, इहा, मृग, ये टोटल आपके दस हो जाते हैं। मैंने श्लोक में बोल के बताया और उसको यहां पर अलग से बता दिया है। आगे चलते हैं। आगे यहां पर एक मोस्ट लाइन है कि इनमें आपके नाटक और प्रकरण जो हैं ये ही प्रमुख माने जाते हैं, ठीक है। जो दस प्रकार हमने बताए हैं इसमें एक नाटक का नाम है, ठीक है, एक, और इसके बाद में एक प्रकरण, ये दो ही मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। इनके बारे में आपको सामान्य सी जानकारी मैं दूंगा जहां से परीक्षा में प्रश्न बन सकता है, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं इनके बारे में सामान्य सी जानकारी। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी दे रहा हूं मैं कि हमारे जो दस रूपक हैं, यानी दस प्रकार के जो हमने भेद बताए अभी रूपक के, उनमें अंक कितने हैं, किसमें कितने अंक हो सकते हैं, कितने अंक होने चाहिए, तो इससे संबंधित आपका परीक्षा में प्रश्न जरूर आता है। जैसे कई बार प्रश्न आता है कि प्रकरण में अंक होते हैं, ठीक है, या फिर आपका समवकार में अंक होते हैं, या फिर भाण या प्रहसन में कितने अंक होते हैं, इस तरह के प्रश्न आपके आ सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहां पर लिख दिया है सभी को एक साथ। देखिए, अब देखिए दोस्तों, मैं एक एक को बता रहा हूं, मैंने यहां सभी को लिख दिया है एक साथ। तो देखिए सबसे पहले लाइन में लिखा है भाण, प्रहसन, बीथी, व्यायोग, ठीक है, ये चार नाम हो गए आपके। इन चारों के अंदर यदि आपसे अंक वाला सवाल पूछा जाता है तो जवाब होगा एक, यानी इनमें एक अंक होता है, एकांकी हम कह सकते हैं इनको, एक अंक वाले, ठीक ऐसे। आगे चलो, अंक, ईहामृग, इसमें दो हो गए अंक और ईहामृग, इनमें या तो एक या चार अंक हो सकते हैं आपके, एक अंक भी हो सकता है या फिर चार अंक भी हो सकते हैं। ठीक है, आगे चलो। आगे है समवकार। क्या है? समवकार। इसमें आपके तीन अंक होते हैं। कितने अंक? तीन अंक। याद रखना बहुत ही मोस्ट है ये, इनमें से सवाल जरूर बनता है। इसके बाद में है डिम। डिम के अंदर चार अंक होते हैं। इसमें डिम में चार अंक। इसके बाद में नाटक। नाटक के अंदर फ्रेंड्स पांच से दस अंक हो सकते हैं, यानी पांच से दस अंक हो सकते हैं, ऐसे आपको याद रखना है। इसके बाद में प्रकरण में दस होते हैं, कम से कम दस अंक हैं, ज्यादा भी कितने भी हो सकते हैं आपके, समझ गए ना। ऐसे तो ऐसे करके आपको ध्यान रखना होगा। जैसे मैंने यहां पर कुछ उदाहरण भी लिखे हैं नीचे, उनको भी बताऊंगा अभी। तो ये तो मैंने आपको सारे ही बता दिए दस के बारे में, अलग-अलग कितने किसमें कितने अंक होते हैं वो आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहां से एक सवाल आपका जरूर बन जाता है। आगे लिखा है कि दस अंकों का नाटक जो है वो महानाटक कहलाता है, इस बात को भी ध्यान रख लेना। मान लो आता है कि निम्न में से महानाटक कौन सा है, तो महानाटक के लिए दस अंक चाहिए, दस अंकों का होना चाहिए या दस से ज्यादा कितने भी अंक आपके हो सकते हैं, उसको हम महानाटक की श्रेणी में रखते हैं। ऐसे देखो यहां कह रहे हैं कि दस अंक या दस से अधिक अंक यदि हैं तो उसे हम कहेंगे महानाटक। क्या कहेंगे? महानाटक। जैसे कि मैंने उदाहरण लिखे हैं महानाटक के, जैसे बाल रामायणम नाटक है आपका, बाल रामायणम, इसमें आपके दस अंक हैं। इसके अलावा हनुमान नाटक है, इसमें आपके चौदह अंक हैं। तो ये दोनों के दोनों आपके महानाटक की श्रेणी में रखे जाते हैं। ऐसे या तो दस हो या दस से ज्यादा कितने भी अंक हो सकते हैं, उनको रखेंगे हम महानाटक की श्रेणी में। ठीक है दोस्तों, अब इससे संबंधित आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि मैंने इसमें सारे फैक्ट बताए हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और पहले जो पूछे गए हैं वो भी इसमें शामिल कर दिए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर आपको हम बता रहे हैं नाटक लक्षण व स्वरूप, यानी नाटक का लक्षण और स्वरूप के बारे में बताएंगे। मैंने आपको पहले ही कहा कि भाई जितने भी हमारे दस भेद हमने बताए थे आपको, उनमें से दो हमने प्रमुख बताए थे, नाटक और प्रकरण। दोनों के बारे में बताऊंगा, जो एग्जाम के हिसाब से मोस्ट होगा वो मैं आपको समझा दूंगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम नाटक लक्षण स्वरूप के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहां लिखा है नाटक दस रूपकों में प्रमुख व श्रेष्ठ है। यानी जो दस भेद हमने बताए हैं, पहले नंबर पे हमने नाटक ही बताया था, तो इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट या प्रमुख व श्रेष्ठ नाटक को माना जाता है। किसको? नाटक को। आगे लिखते हैं, काव्य शास्त्र में नाटक को श्रेष्ठ बताया गया है। काव्य शास्त्र के अंदर भी इसे श्रेष्ठ कहा गया है। तो आगे देखिए, जैसा कि आपने देखा होगा, लिखा हुआ संस्कृत में आपको पंक्ति मिलती होगी, काव्येषु नाटकम रम्यम तत्र रम्या शकुंतला। ये लाइन आपने देखी होगी, ठीक है। तो यहां लिखा हुआ है काव्येषु नाटकम, यानी काव्यों के अंदर नाटक रमणीय है, सुंदर माना जाता है। ऐसे आगे लिख रहे हैं, नाटक को कवित्व की अंतिम सीमा कहा गया है। नाटकांतम कवित्वम, यानी जो कवित्व है, कोई भी कवि है, उसकी अंतिम सीमा किसे कहते हैं? यदि प्रश्न आया कि नाटक को या नहीं कवित्व की अंतिम सीमा कहा जाता है, तो उत्तर होगा नाटक को। ठीक है, संस्कृत में पंक्ति है नाटकांतम कवित्वम, ऐसा याद रखना होगा, ठीक है ना। आगे चलिए, अब यहां पर आपको ध्यान रखना, जो हमारा नाटक होता है उस नाटक के अंदर कथानक कैसा हो सकता है उसके बारे में लिखा है। कथानक कैसा हो सकता है, कथानक के विषय में सुनिए। तो सबसे पहले याद रखना है, पुराण इतिहास आदि में प्रसिद्ध वृत्तांत वाला कथानक होना चाहिए। नाटक में कथानक जो होगा वो ख्यात वृत्त होगा, ठीक है, कोई प्रसिद्ध होगा। पुराण इतिहास आदि में प्रसिद्ध वृत्तांत वाला होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कहीं से उठा के रख दिया, समझ गए। तो कैसा कथानक होना चाहिए भाई? प्रसिद्ध हो। कहां पर? पुराण इतिहास आदि में प्रसिद्ध वृत्तांत वाला हो, वही कथानक आपका होना चाहिए। इसके अलावा कथानक में निरंतरता होनी चाहिए। कथानक जो होगा वो बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीका से निरंतर चलता हुआ दिखना चाहिए। ऐसे नहीं कि एक थोड़ा सा बता दिया उसके बाद में खत्म हो गया वहां पर, उसके बाद में अलग ही मैटर चालू कर दिया, ऐसा नहीं है। एक कहानी की तरह बिल्कुल सिस्टम से चलना चाहिए, लगातार निरंतरता उसमें होनी चाहिए। इसके बाद में है कथानक पंच संधियों से युक्त होना चाहिए। पंच संधि युक्त होना चाहिए। किसने? पंच संधियों से युक्त हो। अब पंच संधि के अलावा इसमें पंच अर्थ प्रकृतियां भी होनी चाहिए, कार्य अवस्था भी इसमें हो, तो ये सारी चीजें इसमें होनी चाहिए। अब मैं आपको बताऊंगा आगे कि भाई पंच संधि कौन सी है, अर्थ प्रकृति कौन सी है और पंच कार्य अवस्थाएं कौन सी हैं, उनको भी आपको ध्यान रखना है, उनका नाम तो पता होना चाहिए आपको। चलिए आगे देखते हैं कि कौन सी है पंच संधि। चलो देखिए मित्रों, यहां पर हमने लिखा है पंच संधि और इधर लिखा है पंच अर्थ प्रकृतियां और यहां लिखा है पंच कार्य अवस्थाएं। पांचों अलग अलग हैं, यानी कि पांच इधर हैं, पांच इधर हैं, पांच इधर हैं। तो सबसे पहले संधि की बात करें तो हमारी नाटक के अंदर पांच संधियां होती हैं। हमारी साहित्य में पांच संधि मानी जाती है नाट्य साहित्य की। देखो, एक है मुख, एक तो है मुख संधि, एक है प्रतिमुख संधि, एक है गर्भ संधि, चौथी है विमर्श संधि और पांचवी और लास्ट है निर्वहन संधि। कौन सी है? निर्वहन संधि। ये पांच संधियों के नाम हैं। तो कहा कि जो नाटक होगा वो नाटक इन पांचों संधियों से युक्त होना चाहिए, पंच संधि समन्वित होना चाहिए। ऐसे आगे है जो अर्थ प्रकृतियां होंगी उसमें है बीज, बिंदु, पताका, प्रकरी और कार्य। ये पांच अर्थ प्रकृतियां हैं जो कि आपस में जुड़ी हुई हैं। और कार्यावस्था की बात करें तो आरंभ, प्रयत्न, प्रत्याशा, नियताप्ति, फलागम, ऐसे करके हमारी पांच कार्यावस्थाएं हो जाती हैं, पांच अर्थ प्रकृतियां हो जाती हैं और पंच संधि हो जाती हैं। इनके नाम आपको ध्यान रखने होंगे दोस्तों। अब इनके बारे में यदि आप नहीं जानते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। वैसे मैं समझ रहा हूं कि आप जानते होंगे क्योंकि आप 2nd Grade, 1st Grade, Reet इत्यादि की तैयारी कर रहे हैं, तो ये सामान्य जानकारी आप जरूर जानते हैं, ठीक है ना। आगे चलते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, आगे लिखा हुआ है नायक जो है वो धीरोदात्त होना चाहिए। समझ गए, नायक कैसा हो? धीरोदात्त प्रकृति का नायक होना चाहिए। अब आपको हम समझा देते हैं कि जो नायक है उस नायक के मुख्य चार प्रकार होते हैं। नायक के मुख्य रूप से चार प्रकार होते हैं। एक होता है धीरोदात्त नायक, एक होता है धीर ललित नायक, एक होता है धीर प्रशांत नायक और एक होता है धीरोद्धत नायक। ऐसे करके नायक के चार प्रकार होते हैं। तो इसमें हम कह रहे हैं कि जो नायक होगा नाटक के अंदर वो धीरोदात्त प्रकृति का होगा। हम नायक के बारे में बता चुके हैं, नायिका के बारे में बता चुके हैं, पहले क्लास मैंने ली थी ना, उसमें बता दिया सारा कुछ। धीरोदात्त कौन होता है, धीर प्रशांत नायक कौन होता है, धीर ललित धीरोदत्त कौन होता है, इनके बारे में सारी विशेषताएं बता चुका हूं। यदि वो वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देखना दोस्तों, मैं उसका लिंक भी डाल दूंगा यहां पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से देख सकते हैं। आगे चलिए, आगे यहां पर जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो लिखी हैं। देखिए, नायिका कुलीना, स्वीया या परकीया दोनों में से कोई भी हो सकती है। नायिका कुलीना स्त्री होनी चाहिए। जो नायिका होगी एक्ट्रेस, वो कैसी होनी चाहिए? तो वो कुलीना होनी चाहिए। अब मैं नायिकाओं के विषय में भी बता चुका हूं, वो वीडियो आप जरूर देखो, तभी आपको समझ में आएगा, और देख लिया होगा तो आप अच्छे से समझ गए होंगे, इसमें कोई संशय नहीं है। आगे सुनो, आगे लिख रहे हैं, श्रृंगार या वीर में से एक रस प्रधान होता है, वे अन्य रस अंगी रस माने जाते हैं। ठीक है, सपोर्ट करने वाले रस।
एक रस इसमें से प्रमुख होगा, या तो श्रृंगार रस होगा या फिर एक वीर रस होगा। इनमें से जो एक प्रधान रस होगा, इसके अलावा जो अन्य रस हैं उनमें से एक रस कोई ना कोई हमारा अंगी रस होगा। अन्य रस एक की जगह दो भी हो सकते हैं अंगी रस में, ज्यादा रस भी हो सकते हैं, लेकिन प्रमुख रस हमारा एक ही होगा, प्रधान रस एक होगा। और वो किसमें से होगा? श्रृंगार या वीर रस में से। ऐसे आगे चलो, आगे लिख रहे हैं निर्वहन संधि में अद्भुत रस की प्राप्ति होनी चाहिए। इस बात का भी ध्यान रखना है। जो नाटक होते हैं हमारे, उसमें ये विशेषताओं का ध्यान रखा जाता है कि निर्वहन संधि के अंदर अद्भुत रस की प्राप्ति हो रही है कि नहीं, होनी चाहिए, तब तो नाटक हमारा बिल्कुल सही है। ऐसे आगे चलो, आगे देखो यहां लिख रहे हैं कि धनंजय के अनुसार नाटक के तीन तत्व माने जाते हैं। धनंजय के अनुसार नाटक के तीन तत्व माने जाते हैं। लेकिन दोस्तों सामान्य रूप से यदि हम देखें तो नाटक के सात तत्व होते हैं। मैंने लिखा भी है सामान्यतः सात तत्व होते हैं। नाम सुन सकते हैं आप, कथावस्तु, पात्र चरित्र, कथोपकथन, देश काल वातावरण, भावशैली, उद्देश्य, अभिनेता। ठीक है, ऐसे करके सात तत्व होते हैं। लेकिन धनंजय ने दस रूपक के अंदर कहा कि भाई नाटक के सिर्फ तीन ही तत्व होते हैं। तो पहला इन्होंने कहा कथानक होता है, एक का नेता या पात्र, और तीसरा रस उन्होंने बताया। ऐसे करके उन्होंने सिर्फ तीन ही तत्व बताए। ठीक है ना, ऐसे यहां तक क्लियर। आगे लिख रहे हैं देखिए, अभिज्ञान शाकुंतलम सर्वश्रेष्ठ नाटक माना जाता है। कालिदास जी का नाटक है अभिज्ञान शाकुंतलम, बहुत ही फेमस है अभिज्ञान शाकुंतलम, आपने पढ़ा होगा। तो इसमें से प्रश्न आपके आते हैं। नाटकों में हमने आपको बता दिए हैं। कालिदास का हमने जब टॉपिक पढ़ाया था तो वहां पर हमने महाकाव्य, खंड काव्य और नाटक जितने भी थे उनको हम आपको पढ़ा चुके हैं। आप अच्छे से देखिए, सुनिए, ठीक है ना। तो अब तक आपको जितना कुछ मैंने बताया है वो आपको समझ में आ गया होगा। आप बार-बार सुनिए, काफ़ी में नोट कर सकते हैं जो भी आपको मोस्ट लगता है। मेरे हिसाब से मैंने यहाँ जो कुछ बताया है वो सारा कुछ आपके लिए मोस्ट बता रहा हूँ। एग्जाम में प्रश्न बन सकता है यहाँ से। आगे चलिए, अब देखिए दोस्तों आगे चलते हैं। अब हमने अब तक हमने आपको नाटक के विषय में बताया था, अब यहां पर हम प्रकरण के बारे में बता रहे हैं। प्रकरण का लक्षण व स्वरूप, ठीक है। जैसे नाटक के बारे में हमने जाना था, सेम उसी तरीका से हम अब प्रकरण के बारे में भी जानेंगे, क्योंकि हमने 10 भेदों में से दो को मोस्ट बताया था, नाटक और प्रकरण। तो दोनों के बारे में सामान्य जानकारी तो होनी चाहिए ना, इसलिए चलिए देखते हैं। कह रहे हैं कि नाटक के बाद द्वितीय जो प्रमुख स्थान है वो प्रकरण का माना जाता है। किसका? प्रकरण। आगे लिख रहे हैं, इस प्रकरण के अंदर जो कथानक होगा वो कवि कल्पित होता है, ये आप ध्यान रख लेना।
नाटक में ऐसा नहीं होता है। नाटक में हमने कहा कि ख्यात वृत्त हो, पुराण इतिहास आदि में प्रसिद्ध वृत्तांत वाला कथानक होना चाहिए। जबकि प्रकरण के अंदर जो हमारा कथानक होगा वो कभी कल्पित होगा, कल्पनाओं पर आधारित होता है। आगे सुनो, दस अंकों में से युक्त होना चाहिए, दस अंकों से युक्त होना चाहिए। हमने पहले भी कहा कि जो प्रकरण होगा वो दस अंकों से युक्त होना चाहिए। हालाँकि दस अंकों वाला जो होगा उसको हम महानाटक की श्रेणी में रखते हैं, या दस से अधिक हो तो उसको भी महानाटक की श्रेणी में हम रखते हैं। उदाहरण भी बताए थे, बाल रामायण और हनुमान नाटक, ऐसे। ठीक, आगे सुनो। आगे कह रहे हैं कि नायक धीर प्रशांत प्रकृति का अमात्य ब्राह्मण या वणिक होना चाहिए। जो हमारा नायक होगा वो धीर प्रशांत प्रकृति का होना चाहिए, और नाटक में हमने कहा धीरोदात्त होना चाहिए। अंतर समझ लेना आप, इनमें से प्रश्न बन सकता है। तो नाटक के अंदर तो धीरोदात्त कहा था, और यहां प्रकरण के अंदर हम कह रहे हैं कि धीर प्रशांत प्रकृति का हो और अमात्य ब्राह्मण या फिर वणिक होना चाहिए, ऐसे। ठीक, आगे चलो। आगे कह रहे हैं नायिका कुलीना, स्वीया या परकिया या फिर वैश्या, इनमें से कोई भी होती है। ठीक है, ऐसे। आगे चलिए। अब देखो रस की बात करें मान लो फ्रेंड्स, तो रस के बारे में लिखा है, रस जो है श्रृंगार रस हमारा प्रधान रस होता है। इसमें श्रृंगार रस प्रधान रस होता है। नाटक में हमने कहा कि श्रृंगार और वीर रस दोनों में से प्रधान रस होना चाहिए और अन्य रस अंगी रस होंगे आपके, ऐसा हमने बताया था। जबकि यहां पर हम बता रहे हैं श्रृंगार रस प्रधान रस होता है। ये दोनों में डिफरेंस समझ लेना अच्छे से आप। तो ऐसे करके दोस्तों प्रकरण से संबंधित जो कुछ most फैक्ट थे वो मैं आपको बता चुका हूं। अब हम आगे चलते हैं। आगे हमारा बिंदु है संस्कृत नाटकों की विशेषताएं। यहां से भी आपका प्रश्न बन सकता है। संस्कृत जो नाटक होते हैं उनमें क्या विशेषता होती है उसके बारे में आपको हम बता रहे हैं अगले बिंदु में। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं उद्देश्य। जो हम नाटक लिखते हैं या जितने भी हमारे नाटक हैं उनका उद्देश्य क्या होता है, सुनिए। लिखा है मनोरंजन के साथ में रसानुभूति, इसके अलावा सच्चरित्र व संस्कार की शिक्षा देना इसका उद्देश्य माना जाता है। देखो सबसे पहले मोटा मोटा उद्देश्य तो है मनोरंजन। भाई मन प्रसन्न हो जाता है, आनंद की अनुभूति आती है, मजा आ जाता है यार। आप कोई फिल्म देखने जाते हैं तो क्यों देखते हैं? ज्ञान के लिए? कभी नहीं। आपको ज्ञान मिलता है नहीं, आपका मन प्रसन्न हो जाता है, आनंद की अनुभूति होती है, टेंशन खत्म हो जाती है। तो सबसे पहले रखा जाता है मनोरंजन को।
ठीक है। इसके अलावा रसानुभूति, रस की अनुभूति होती है, बहुत ज्यादा प्रसन्नता अंदर से होती है। इसके अलावा सच्चरित्र व संस्कार की शिक्षा दी जाती है। नाटकों में कोई ना कोई उद्देश्य छिपा रहता है, कोई ना कोई एक अच्छा संस्कार छिपा रहता है, वो हमारा एक उद्देश्य रहता है। ऐसे, ठीक, आगे चलो। कह रहे हैं कि जो नाटक होते हैं ये सुखांत होते हैं, ये बात आप समझ लेना। नाटक सारे के सारे कैसे होते हैं? सुखांत होते हैं। लेकिन एक नाटक आपका दुखांत भी है, उसको याद रखना है। और नाटक है, लिखा भी है, लेकिन उरुभंगम नाटक अपवाद स्वरूप है, ये दुखांत नाटक की श्रेणी में रखा जाता है। ये भास जी का नाटक है। भास ने कुल तेरह नाटक लिखे हैं, उनमें एक है उरुभंगम। क्या है? उरुभंगम। मैं बताऊंगा अभी आगे। तो ऐसे करके आपको याद रखना है कि नाटक सारे के सारे सुखांत होते हैं, यानी उनका जो अंत होता है, लास्ट होता है, वो बिल्कुल सुखद होता है। जिस तरीका से नायक नायिका मिलन हो जाता है उनका, ठीक है, तो सुखद हो जाता है अपने आप, और मिलन नहीं होता है और नाटक समाप्त हो जाता है तो अपने आप ही दुखद हो जाता है। कोई दुख भरी घटना लास्ट में हो जाती है तो अपने आप ही दुखद हो जाता है। तो उसको कैसे भी करके सुखांत स्थिति में लाते हैं, कोई अच्छी समाचार लेके आते हैं या कोई अच्छी घटना बताई जाती है जिससे कि लास्ट उसका बिल्कुल सुखपूर्वक हो। लेकिन एक नाटक है उरुभंगम, यहां पर उसके उरु को तोड़ दिया जाता है, जंगा को तोड़ दिया जाता है। बताऊंगा मैं आपको क्या है इसका मैटर। चलो आगे, ऐसे ध्यान रखना है आपको। आगे सुनो, आगे करें कि श्रृंगार, वीर, करुण या शांत रस इसमें प्रधान रस होता है। नाटकों के अंदर श्रृंगार, वीर, करुण या शांत रस में से कोई भी प्रधान रस होता है। आगे सुनो, आगे कह रहे हैं कि पात्रों की संख्या अनिश्चित होती है, कोई फिक्स नहीं होता कि भाई इसमें दस पात्र होंगे, बीस पात्र होंगे कि पचास पात्र होंगे, कितने भी पात्र हो सकते हैं, वो कथा वस्तु के आधार पर डिपेंड करता है। ऐसे आगे है, चार प्रकार के नायकों का प्रयोग होता है। मैं चारों प्रकार के नायक के विषय में बता चुका हूं ऑलरेडी, ठीक है ना। ऐसे आगे सुनो, आगे कह रहे हैं कि तीन प्रकार की नायिकाओं का प्रयोग होता है। नायिका तीन प्रकार की होती है। अब वो तीन प्रकार कौन से हैं मैंने नीचे लिख भी दिया है, देखो। स्वीया या परकीय प्रकार की होती है जो पतिव्रता होती है, उसको कहते हैं स्वीया पर या स्वकीया। और परकीया होती है जो प्रेमिका होती है, ठीक है, स्त्री नहीं मतलब पत्नी नहीं होती है, वो प्रेमिका होती है, तो वो परकिया के अंदर आएगी। साधारण स्त्री होगी वो गणिका या वैश्या होगी, उसको रखेंगे हम साधारण स्त्री के अंदर। ऐसे करके नायिकाओं के तीन प्रकार हो जाते हैं यहां पर, ठीक है।
आगे लिख रहे हैं कि हास्य व्यंग हेतु विदूषक का प्रयोग किया जाता है। यह जाति से ब्राह्मण व वृद्ध होता है। आपने देखा होगा कि नाटकों में विदूषक भी होता है। अब विदूषक का मेन उद्देश्य होता है जो नायक होता है उसको प्रसन्न रखना या उसकी जो मेन इंपॉर्टेंट जानकारियां होती हैं उनको पहुंचाना होता है। ठीक है, नायक की कोई बात होती है तो नायिका तक पहुंचाना होता है, नायिका की बात को यहाँ नायक तक पहुंचाते हैं, और भी कुछ सूचनाएं होती हैं तो उनको भी इसी विदूषक से दिलवाते हैं। और कहने का मतलब है कि विदूषक होता है एक प्रकार से जोकर की टाइप में या मनोरंजन करने वाला होता है, बीच-बीच में कॉमेडी वाले सीन भी करता है ये। जैसे हमने रामलीला में जोकर देखा होगा, सेम स्थिति विदूषक की नाटक में होती है। ठीक है ना, ऐसे आगे चलो। आगे है यहाँ पर चार प्रकार के अभिनय का प्रयोग होता है। मैं वैसे आपको बता चुका हूं चार प्रकार के अभिनय के विषय में, फिर भी आप देख लीजिए। आंगिक अभिनय होता है, वाचिक अभिनय होता है, सात्विक अभिनय होता है और आहार्य अभिनय होता है। ये चार प्रकार के अभिनय होते हैं हमारे। प्रश्न आ सकता है कि कितने प्रकार के अभिनय होते हैं, तो चार प्रकार के अभिनय हैं। कौन सा अभिनय नहीं है, तो ये चार का नाम ध्यान रखना है, अपने आप ही उत्तर समझ में आ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहे हैं नांदी पाठ से नाटकों का प्रारंभ होता है। नांदी पाठ से जो नाटक होते हैं हमारे वो प्रारंभ किए जाते हैं। अब नांदी पाठ आप जानते होंगे भाई, आपने कभी नाटक देखा होगा तो नाटक की शुरुआत में एक व्यक्ति आता है और आकर के कोई मंगलाचरण इत्यादि बोलता है या कोई उस नाटक के विषय में जानकारी देता है, तो वही तो नांदी होता है। या फिर आप यूं समझ सकते हैं कि रूपक के प्रारंभ में आशीर्वचन युक्त मांगलिक अनुष्ठान जो होता है उसी को हम नांदी कहते हैं। क्या कहते हैं? नांदी कहते हैं। मंगलाचरण की तरह नांदी भी आपका तीन प्रकार का माना जाता है। मैंने लिखा भी है, मंगलाचरण की तरह नांदी भी तीन प्रकार का होता है। आशीर्वादात्मक होता है, नमस्कारात्मक भी होता है और वस्तु निर्देशात्मक होता है। नाटक के अंदर भी हमारा मंगलाचरण तीन प्रकार का होता है और नांदी भी हमारा तीन प्रकार का होता है। ऐसे आपको समझना है, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं फ्रेंड्स। अब देखो आगे लिखा है, भास के नाटकों में नांदी पाठ का अभाव है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जो हमारे भास जी के नाटक हैं, भास के तेरह नाटक हैं, ठीक। तो यहां कह रहे हैं कि भास के नाटकों में नांदी पाठ का अभाव है, नांदी पाठ नहीं है किसी में भी, ऐसा आपको समझना है। आगे लिख रहे हैं कि प्रारंभ में आमुख का प्रयोग होता है। आमुख का मतलब आपको समझना है प्रस्तावना, या फिर हम कह सकते हैं स्थापना। आरंभ में आमुख या भूमिका का प्रयोग करते हैं, इसे हम प्रस्तावना या स्थापना कहा जाता है इसको। नांदी के बाद में इसका स्थान होता है। सूत्रधार और नटी के परस्पर वार्तालाप द्वारा काव्य व कवि परिचय दिया जाता है, ठीक है, वही हमारी भूमिका होती है।
इसको आप ऐसा समझ सकते हैं कि नाटक के प्रारंभ में आमुख या भूमिका का हम प्रयोग करते हैं, इसी को हम प्रस्तावना या स्थापना कहते हैं। नांदी के बाद में इसका स्थान कहा जाता है। सूत्रधार और नटी के परस्पर वार्तालाप के द्वारा काव्य और कवि परिचय दिया जाता है, उसको हम भूमिका कहेंगे या प्रस्तावना कहेंगे। आपने कभी देखा होगा नाटक शुरू होता है, उस समय सूत्रधार और नटी आते हैं, दोनों आपस में बातचीत करते हैं, परस्पर वार्तालाप होता है, तो वो उस समय कवि के बारे में या फिर उस काव्य के बारे में परिचय प्रदान करते हैं, उसी को हम भूमिका या प्रस्तावना कहते हैं। ऐसे आगे चलो, आगे लिखते हैं, भरत वाक्य का प्रयोग होता है। नाटक या रूपक के अंत में भरत वाक्य का प्रयोग किया जाता है, यानी रूपक के अंत में प्रायः नाटक द्वारा मंगलाचरण रूप में आशीर्वचन, प्रार्थना या शुभकामना श्लोक का प्रयोग किया जाता है, उसी को हम भरत वाक्य कहते हैं। लास्ट में होता है ये नाटक जब समाप्त हो जाता है तो नाटक में जितने भी लोगों ने काम किया है वो सारे के सारे मंच पे आ जाते हैं, हाथ जोड़ करके श्लोक बोलते हैं, ठीक है, आशीर्वचन या फिर शुभकामना उसमें छुपी रहती है, उसी को हम भरत वाक्य कहते हैं। समझ गए इस तरीका से। आगे चलो, आगे लिख रहे हैं कि कथानक को जोड़ने के लिए इसमें विषकुंभक और प्रवेशक का हम प्रयोग करते हैं। बीच बीच में हमें इनको लाना पड़ता है जोड़ने के लिए विषय वस्तु को, ऐसे। समझ गए? इस तरीका से आपको यहाँ पर समझ में आना चाहिए ये सब कुछ। तो अब देखते हैं हम आगे। यहाँ पर मैंने लिखा है, देखिए, नाट्य वृत्तियों का इसमें प्रयोग होता है, नाट्य वृत्तियों का प्रयोग किया जाता है। हालांकि नाट्य वृत्तियों के विषय में मैं आपको बता चुका हूं, फिर भी एक सामान्य सी जानकारी यहां पर आपको होनी चाहिए। नाट्य वृत्तियों से तात्पर्य है कि काव्य या नाटक में प्रयुक्त पात्रों का जो व्यवहार होता है उसी को हम वृत्ति कहते हैं। लिख भी दिया है, काव्य या नाटक में प्रयुक्त पात्रों का जो व्यवहार है उसी को हम वृत्ति कहते हैं। काव्य शास्त्र के अंदर काव्य वृत्ति और नाट्य वृत्तियां अलग-अलग प्रयुक्त होती हैं। समझ गए? काव्य शास्त्र के अंदर काव्य वृत्ति, उपनागरिका, परुषा, सुकोमला तीन प्रकार से प्रयुक्त होती हैं, जिन्हें हम वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली कहते हैं। बात को समझना आप, जो ना हमारा काव्य शास्त्र है उस काव्य शास्त्र के अंदर तो वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली रीति होती है ना, उसी तरीका से यहां पर हमारी नाट्य वृत्तियां जो होती हैं वो चार प्रकार की होती हैं। मैंने लिखा है कि नाट्य वृत्तियां यहां चार प्रकार की हैं, भारती, सात्वती, कैशिकी और आरभटी। ये चार प्रकार की हमारी नाट्य वृत्तियां होती हैं। हालांकि इनके बारे में मैं आपको सामान्य सी जानकारी दूंगा, फिर भी आप लोग जानते होंगे इनके विषय में, क्योंकि ये सामान्य सी बातें हैं। जैसे कि सबसे पहले है हमारी भारती।
देखिए, ये है भारती वृत्ति। तो भारती वृत्ति में क्या होता है? सभी रसों में अनिवार्य है, लेकिन करुण व अद्भुत रसों में विशेष प्रयोग इसका देखा जाता है और ये वाचिक अभिनय से संबंध रखती है। ऋग्वेद से जन्म नट द्वारा प्रयुक्त संस्कृत भाषा में प्रकट व्यवहार किया जाता है इसमें भारती के अंदर। अब सात्वती की बात करें तो सात्वती वृत्ति के अंदर क्या होता है? भाई ये अर्थवृत्ति है। जैसे भारती हमारी शब्द वृत्ति है तो सात्वती हमारी अर्थवृत्ति है। इसमें वीर व तदाश्रित अद्भुत रस इसमें आपका रहता है। इसके अलावा कहते हैं कि यजुर्वेद से इसका जन्म माना जाता है। नायक का शोक रहित व्यापार सात्वती है, यानी जिसमें शोक नहीं होता है और उस प्रकार का जो व्यापार किया जाता है वो हमारा सात्वती इस वृत्ति के अंदर आएगा, जिसके अंदर सत्व, शौर्य, त्याग, दया आदि भावों का प्रकाशन होता है ऐसी। इसके बाद में है कैशिकी। कैशिकी आपकी अर्थवृत्ति मानी जाती है, ठीक है ना। इसका जन्म सामवेद से होता है। इसमें गीत, नृत्य, विलास आदि चेष्टाओं से कोमल भावों को जन्म देने वाली वृत्ति कहलाती है ये। चौथी और लास्ट है हमारी आरभटी वृत्ति, ये अर्थवृत्ति होती है। ये इसका जन्म अथर्ववेद से माना जाता है। इसमें माया, इंद्रजाल, संग्राम, क्रोध, बध आदि इसमें आपके दिखाए जाते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीका से हमारी ये चार प्रकार की वृत्तियां हो जाती हैं, चारों के बारे में बता दिया है। आगे लिख रहे हैं कि वृत्तियों को नाट्य मातरह कहा गया है। जो वृत्तियां होती हैं उनको नाट्य मातरह ऐसा कहा गया है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं।
चलिए मित्रों अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर आपको देख दिख रहा होगा संस्कृत नाट्य साहित्य या रूपकों या नाटकों का उद्भव व विकास किस तरह से हुआ है, कहां से हुआ है, एक क्या इनकी प्रोसेस रही है, वो मैं आपको यहां पर बता रहा हूं दोस्तों। इसमें मैं आपको तीन मत बताऊंगा। ये जैसा कि लिखा भी हुआ है कि उक्त विषय को लेकर के अनेक मत प्रचलित हैं। नाट्योत्पत्ति के विषय में अनेक मतों में मैं आपको यहां पर जो तीन प्रसिद्ध मत हैं उनकी ही चर्चा कर रहा हूं। चलिए सबसे पहला मत देखिए, देववाद। ये हमारा पहला मत है नाट्य साहित्य या रूपक या नाटकों के उद्भव के विषय में। तो इसमें क्या कहा गया है सुनिए। कह रहे हैं कि देवताओं के मनोरंजन के लिए ब्रह्मा जी ने चारों वेदों से सार तत्व लेकर के पंचम वेद के रूप में नाट्य वेद की रचना की, ऐसा माना जाता है देववाद इस आ, हमारे मत के अनुसार। क्या ब्रह्मा जी ने जो हमारे चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, इनसे जो सार था उस सार तत्व को लेकर के इन्होंने एक पंचम वेद बनाया जिसका नाम रखा नाट्य वेद। आगे कह रहे हैं कि ब्रह्मा द्वारा रचित अमृत मंथन और त्रिपुरदाह रूपकों का मंचन इंद्रध्वज महोत्सव पर किया गया।
ठीक है ना। आगे चलिए, उसी के प्रचार प्रसार हेतु 200 ईसा पूर्व में भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र की रचना की, जिसमें 36 अध्याय और 6000 श्लोक हैं। इसीलिए इसे षट साहस्री संहिता भी कहते हैं। मान लो प्रश्न आता है कि षट साहस्री संहिता क्या है, तो आपको बताना होगा नाट्यशास्त्र है, यानी नाट्यशास्त्र को षट साहस्री संहिता कहते हैं क्योंकि इसमें 6000 श्लोक हैं। कितने अध्याय हैं, इस तरह का सवाल आने पर उत्तर होगा 36 अध्याय हैं। ठीक है ना। तो ये हमारा देववाद मत हो जाता है। चलिए आगे हम दूसरा मत आपको बता रहे हैं। चलिए देखिए दोस्तों, दूसरा मत है हमारा संवाद सूक्त मत, संवाद सूक्तवाद। संवाद सूक्तवाद, इसमें कहा गया है कि प्रो सिल्वा लेवी व प्रो मैक्स मूलर के अनुसार ऋग्वेद के पुरूरवा उर्वशी, अगस्त्य लोपामुद्रा, इंद्र इंद्रायणी, यम यमी, शर्मापणि, विश्वामित्र नदी इत्यादि संवाद सूक्तों से नाटक की उत्पत्ति हुई है, ऐसा इस मत के अनुसार माना जाता है, क्योंकि इसमें जो संवाद सूक्त हैं हमारे, उन्हीं से नाटक की उत्पत्ति बताई गई है। ये हमारा दूसरा मत हो जाता है। अब चलते हैं तीसरा हमारा लास्ट मत, पुत्तलिका नृत्यवाद। अगला मत है पुत्तलिका नृत्यवाद। इसमें डॉक्टर पिशेल के अनुसार कठपुतली के नाच से नाटक की उत्पत्ति स्वीकार की जाती है। तो ऐसे करके हमने आपको यहां पर तीन मत बताई, देववाद, संवाद सूक्तवाद, पुत्तलिका नृत्यवाद। इन तीनों के आधार पर निष्कर्ष निकाला जा रहा है। ठीक है ना। अब इनके आधार पर जो निष्कर्ष है उसको हमने यहां नीचे लिखा है, देखिए देखिए यहां लिखा है, आधुनिक विद्वानों के अनुसार चारों वेदों से सार तत्व को ग्रहण करके नाटकों का प्रारंभ हुआ है। यही निष्कर्ष हमारे सामने निकलता है कि जो हमारे चारों वेद थे उनसे सार तत्व को ग्रहण करके नाटकों का आरंभ किया है, नाटकों की उत्पत्ति की है। इस प्रकार संवाद सूक्तों को ही नाटक उत्पत्ति का मूल मानना समुचित है, ऐसा यहां पर स्पष्ट होता है। नाटकों का प्रारंभ सर्वप्रथम भारत में ही हुआ है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। मान लो पूछा जाता है कि नाटकों का सर्वप्रथम प्रारंभ कहाँ माना जाता है, तो उत्तर होगा भारत में माना जाता है। इस तरह से आपको ध्यान रखना होगा। अब देखिए मित्रों, यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरह से इनका एक क्रम रहा है, किस तरह से एक क्रमबद्ध तरीका से इसको हम समझ सकते हैं, तो उसको मैंने यहां पर शॉर्ट में लिखा है, आप शॉर्ट में समझ सकते हैं। देखिए सबसे पहले लिखा है ऋग्वेद के संवाद सूक्त।
ठीक है, ऋग्वेद के संवाद सूक्तों में भी नाटक की उत्पत्ति के विषय में जानकारी प्राप्त होती है, वहां भी वहां उसका मैटर मिलता है। इसके बाद में कह रहे हैं कि रामायण महाभारत के समय भी इसका प्रचलन है, यानी रामायण और महाभारत के समय पर भी इसका प्रचलन था। आगे कह रहे हैं कि रामायण और कौवेरा कौवेरंभाभिसार नाटकों का उल्लेख प्राप्त होता है। इसके बाद में 400 ईसा पूर्व पाणिनि द्वारा शिलाविन व कृशाश्व नाट्यकारों का उल्लेख प्राप्त होता है। तो इनसे ये जितनी भी हमारी जानकारियां हैं इनसे हमें पता चलता है कि नाट्योत्पत्ति कैसे हुई है। ठीक है ना, ये हमारे सोर्स हैं, ये हमारे स्रोत हैं। इसके बाद में पाणिनि द्वारा जामवती विजयम और पाताल विजयम नाटक की रचना की गई। तो ये सब एक क्रमबद्ध तरीका से क्रमशः नाटक की उत्पत्ति की तरफ चल रहे हैं। जो हमारी आज की स्थिति है वहां तक हम धीरे-धीरे पहुंच रहे हैं। इसके बाद में पतंजलि द्वारा कंसवध और वलिवध नाटकों का उल्लेख प्राप्त होता है। इसके बाद में इसी प्रकार से 300 ईसा पूर्व में भारतीय नाट्यकला उन्नत अवस्था में थी, यानी कि भारतीय परंपरा जो है हमारी वो नाट्य की स्थिति में, नाट्य कला की स्थिति में उन्नत अवस्था में पहुंच चुकी थी। इसके बाद में यहां पर देखिए भास, भास का नाम आता है, क्योंकि भास जो हैं वो प्रथम स्वतंत्र नाटककार कहलाते हैं। यदि प्रश्न आया कि प्रथम स्वतंत्र नाटककार किसे माना जाता है, उत्तर होगा भास को माना जाता है। भास के बाद में कालिदास जी, इसके बाद में शूद्रक, इनके बाद में विशाखदत्त और फिर भवभूति तक लगातार आगे आगे परंपरा बढ़ती रही है। तो कुल मिलाकर के यह हमने जाना कि किस तरह से नाट्य शास्त्र की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ पर आप समझ चुके हैं आज का हमारा जो ये सेशन था कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद में हमारे सिलेबस के अनुसार जितने भी नाट्य कवि हैं वो मैं आपको क्रम से बताऊंगा, जिसमें आपके भास जी हैं, विशाखदत्त जी हैं, जो भी सिलेबस में दे रखे हैं उनको मैं बहुत ही रोचक ढंग से आपको बता दूंगा, जिससे आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो आज की क्लास पूर्ण हो जाती है दोस्तों। कैसी लगी आज की क्लास जरूर कमेंट करके बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। लगातार क्लासेज आपको मिलती रहेंगी, तो अगली क्लास का इंतजार करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय तु भारतम, जय तु संस्कृतम, धन्यवाद।